हाई आप लोगों को पता है कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हर साल जैनवरी में हमारे यहाँ पर प्रदर्शनी लगती है मेला लगता है एग्जिबिशन लगती है जो कि अपने इंडिया की सभी स्टेट से मतलब जहां पर जो भी फेमस है वो सारी अपने अपनी चुका आती है औरफ बहुत बड़ा मेला लगता है यस में कम से कम यह मान लिजे 7800 अंसों स्टॉल होती है और विंटर में ही होती है जिसमें संऑ को लेक्षन आड़म फुट्वियः ड्रेसेव, ख против m. तो दस दिन की लिए लगती है आइप लोगों के यहाँपर भी लakah मुझे जरूर कमेंट करके बताएगा आप लोगों मैं से किस किस के यहाँ पर यह प्रदर्शनी जो एक्जिबिशन है यह लगती है तो यहाँ पर हमारे यहाँ पर लगी है जो तीन तारिक को लगी थी and I think तेरा तारिक को लास्ट हो जाएगी तो मैं भी शॉपिंग के लिए गई थी संडे को and थोड़ी बहुत मैंने शॉपिंग करी है थोड़ी बहुत नहीं बहुत जादा की है तो चलिए अभी मैं जो इसमें एक ही प्रॉपर वीडियो बनाऊंगी तो बहुत जादा बड़ी वीडियो जाएगी और मैं छोटी वीडियो बनाना चाहती हूँ तो आज मैं आपके साथ जो शेयर करी हूँ वो सिफ एरिंग कर रही हूँ कि महां से मैं आपको दिखाऊंगी कौन-कौन से मैं लिये है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आजाती है तो लायक शेयर और सबस्डराइब करना बिल्कुल मत भूलना मेर पर first जो pair है वो इस तरह से है और इसकी जो मैं price बताऊंगी ना seriously इतनी जादा इतनी जादा affordable है यह मतलब इतना अच्छे वाली price में मुझे बहुत ही अच्छी quality and बहुत अच्छी वाली चीज मिल गई है तो यहां पर देखी यह earrings है जो की काफी सुन्दर लग रहे हैं and इसमे ब्लैक भी था and दूसरा shade भी था बट मैंने black color ही लिया है तो इस तरह से है यह वाली और इसकी quality आपको नजर आ ही रही है बहुत ज़्यादा cheap नहीं है बहुत ही अच्छी quality है and इसे मैं जल्दी जल्दी आपको wear करके भी दिखा देती हूँ और मुझे काफी ज्यादा पसंद आई यह वैसे मैं इतने बड़े नहीं पहनती बाहर मैं कहीं पर भी नहीं करती हूँ लेकिन जब मुझे अच्छे लग गए तो मैंने सचा ले लेते हैं जब हम YouTube पे वीडियो जो डालते हैं उसमें तो हम पहनी सकते हैं तो ऐसे करके मैंन इसे ले लिए और देखी बड़े प्यारे लग रहे हैं ना और ब्लैक कलर मैंने इसने लिया ताकि किसी भी आपके आउट्पिट के साथ में यह बहुत ही अच्छी से सिला जाएगा तो सेकंड दिखाती हूँ अब मैं इसे मैं पैन के ही रख लेती हूँ बहुत ही प्यारे जुमके के साथ में मतलब बालिये और जुमके दौनों है और इसमें अनली ब्लैक कलर ही था यह तो मैंने यह लिया है आप देखिए बहुत जादा सुन्दर है यार रियली मैं कितने प्रीटी लग रहा है नहीं नीचे देखिए इसमें कितना अच्छा यह दिया है घुंगरू टाइप दिये है इसमें बट आवाज बहुत ही लाइट आवाज है इसकी यह देखिए इसको भी मैं आपको दिखा देती हूँ पैन के वन बाई वन सारे पैन के दिखाती हूँ ताकि आप लोग बताना मुझके कौन से सबसे ज़्यादा अच्छे लग रहे है ठीक है और यह काफी अच्छे लगता है मतलब और वेट वेट बहुत लाइट वेट है बिलकुल भी इसा नहीं कि आपके कान लटक जाएंगे ऐसा नहीं यह बहुत लाइट वेट है यह और इनकी प्राइज में आपको बता देती हूँ सभी की जो प्राइज है वो अउनली 30 रूपीज है सिर्फ 30 रूपीज यह देखी इसके अंदर आलकी से आवाज हो रही है बट काफी लाइट वेट है बहुत ही अच्छे सुन्दर लग रहे है और अनली 30 रूपीज आपको देखी कितना ज्यादा एफॉर्डेबल एंड बहुत ही प्राइज अच्छी वाली है और लास टाइम जब एक्जिशन लगी थी न एंड थर्ड एरिंग है ये वाला ये देखी काफी सुन्दर है नहीं ये भी और ये तो बहुत ही लाइट वेट है बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा है आपके हैंड में भी है के बहुत जादा लाइट वेट है ये ये हो गए त्री पेर एंड नेक्स्ट जो मैंने ली है वो ली है इस तरह से ये मैंने ली है छोटी-छोटी बाली हैं बिल्कुल एंड इस में पूरे में डायमंड है यहां पर आप देख सकते हैं यहां स्टोन हैं पूरे में यह देखिए पूरा स्टोन है इसके अंदर यह इस तरह से हैं कि अच्छ जो है वो यह है सबसे फुल साइज में मुझे यही मिला था इससे बड़ा साइज था नहीं वरना मैं बड़ा साइज लेने वाली थी यह देखिए इतना बड़ी साइज की है यह बाली है तो इसको मैं आपको वियर करके दिखाती है जैली से कर दो यहां पर लगाने के लिए तो मुझे इस तरह से लेनी थी यह स्टोन वाली तो यह मुझे मिल गई तो काफी अच्छी है यह देखे आप किसी भी ओकेजन में याप वाइट कुछ भी पैनते हैं तो उसके साथ में कर सकते हैं काफी प्रीटी लग रही है यह तो यह मुझे यह वन पैर मुझे मिला था थर्टी रूपीज में यह भी थर्टी रूपीज का है पैर यह देखे यह देखे और इसमें भी पैर्ल है मोती जो की काफी प्याले लग रहे है यह देखे इनको इस तरह से लगाते हैं तो एकदम बच्चों वाला लुक आने लग जाता है ना ऐसे लगते हैं जब बच्चें हम लोग लग लग रहा है ना प्यारी लग रही है यह भी मुझे लेडी थी काफी टाइम से सर्च करे थी बट मुझे कहीं पर मिली नी और वहाँ पर एक्जिविशन में थोड़ी से एंटिक चीज हमें मिल जाती है और सबसे अच्छा जो पेर है ना वो मुझे यह वाला लगा आप लोग बताईए का आपको सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सा पेर लगा इन में से मुझे यह वाला लगा सबसे ज़्यादा प्रिटी और एक मैंने लिया है यह यह अच्छी वाली मुझे यह चीज मिली है और इवस यही सारी चीज थी और आप लोग मुझे ज़रू बताईए आपको इन में से कौन सा वाला इयरिंग अच्छा लगा है और मुझे पे कौन सा अच्छा लग रहा वो भी बताईएगा क्योंकि आपकी चॉइस मेरे लिए बहुत जादा माइने रखती है तो मैं आपसे पूछती हूँ तो फिर मैं मोस्ली उन चीज़ाँ को ज्यादा यूज करती हूँ इसलिए आप लोग जरूर बताईएगा कौन सी सबसे ज्यादा अच्छी लगी है तो यह चोड़ी सी वीडियो आप लोगों के लिए थी आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिए पास में जो बैल है उसे क्लिक करिए ताकि आपको में हर वीडियो की नॉटिफिकेशन मिलते रहे और सभी के साथ में शियर जरूर जरूर करिएगा मेरे चैनल को ठीक है तो हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए टेक केर अपना दियार की बाई